हालो दोस्तों स्वागत अब सभीका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं जो यह अफगानेस्तान वर्सिस पाकिस्तान के टीम के बीच में तो यह थर लोडियाई का मैच खिला जाएगा इस मैच के बारे में इस वीडियो में और साथ ही साथ अपनी small league की team भी बनाएंगे और जानेंगे किस player को हमको अपनी team में लेना है किस को हम लोग यहाँ पर drop कर सकते हैं तो हरे player के बारे में इस video में हम लोग बात करने वाले हैं तो आप लोग video को सुरूँ से लेके last तक पूरा देखना ताकि आपको यहाँ पर सब कुछ अच्छे से समझ में आ जाए और आप लोग अपनी एक खुछ से बैतरी team बना पाओ तो दोस्तों यहाँ पर हम लोग अपन जिसमें से 6-6 match यहाँ पर पाकिस्तान की team नहीं जीते हैं अफगानिस्तान की team पाकिस्तान की team से अभी तक कोई भी ODI का match नहीं जीत पाई है तो आप यह चीज़ आपर देखे चल सकते हैं अब इस series की बात करें तो यह series तो पाकिस्तान की team जीत चुकी है आपर 2-0 से तो अब यह आखरी match बचा इस match में देखते हैं क्या होता है अब यहाँ पर दोस्तों आप लोग इस venue की बात करें तो यह match आर प्रेम दासा इस्टेडियम कोलंबो में खेला जाएगा इस venue की दोस्तों बात करें तो फर्स निनिंग का average score 239 करा है सेकंड निनिंग का average score 182 करा है यानि कि अगर overall इस venue के बारे में बात करें तो दोस्तों यह betting के लिए एक अच्छा विकेट रहता है और कोई team अगर यहाँ पर खराब ना खेले तो अच्छा खाजा यहाँ पर score बनाया जा सकता है अब यहाँ पर pace versus spin की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों जो last 10 match इस venue पर ख चलना यानि कि दोनों को अपनी team में लेके चलना दोनों ही मेरे साबसे यहाँ पर अच्छा करने वाले हैं अब यहाँ पर दोस्तों लोग बात करें जो recent match खेले गाए इस venue पर अगर यहाँ पर अगप उनका score card देखेंगे तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा किस तरह क यहाँ पर score बनाए तो recent में दोस्तों यहाँ पर पाक A versus India A की team के बीच में यह emerging Asia Cup का match हुआ इसमें आप देखेंगे तो पाक A की team ने पहले betting करते हुए यहाँ पर 352 बनाए और इस match को India A की team को 224 पर all out कर दिया तो यह match India A की team हार गई थी उससे पहले यहाँ पर देखेंग इंडिया A की team ने यहाँ पर 211 बनाए और बांगलादेश A की team ने यहाँ पर 160 बनाए उससे पहले भी यहाँ पर 205 बने है और इस match को India A की team ने 210 बना कर chase भी किया है तो overall दोस्तों यह betting के लिए अच्छा wicket रहता है और कोई team अगर यहाँ पर खराब ना खेले तो अच्छ तो अपनी यहाँ पर team create करने से पहले आपको एक बात बता दूँ यहाँ पर दोस्तों आपको इस match में Pakistan की team काफी changes करती हुई दिख सकती है क्योंकि Pakistan की team के लिए कोई ज्यादा important यह वाला match है नहीं तो हो सकता यह अपने बड़े player को rest देके कुछ जो player अभी तक नहीं खेल और हरीस तो हरीस को अभी तक यहाँ पर पाकिस्तान की team ने मौकार नहीं दिया इस series में पर दोस्तों हरीस आपको इस match में खेलते हुए देख सकते हैं और अगर खेलते हैं तो इनको आप लोग try भी कर सकते हैं क्योंकि अच्छे option है और recent भी इनका अच्छा रहा है जो अभ पर पाकिस्तान की team पहले बैटिंग करेगी तो फिर रिजवान ज्यादा अच्छा option रहेंगे तो जिसकी team पहले बैटिंग करे वो ज्यादा अच्छा option रहेगा हलाकि गुर्बाज को आप लोग दोनों ही निंग में try कर सकते हैं क्योंकि यह opening करते हैं रिजवान यहाँ पर चलने वाला है फ्लाल के लिए मैं यहाँ पे गुर्बाज को लिया है अलकी रोतने अच्छे रहेंगे नहीं इनको यहाँ पर अभी try नहीं करना है यहाँ चलते हैं पैटिंग सेक्षर में तो यहाँ पर दोस्तों इमाम हुलाक इंपोर्टेंट रहेंगे दोनों ही मैच में कुछ खास परफॉर्म ना रहा हो पर इंपोर्टेंट है इनको आप लोग लेके चलें इब्राहिम जद्रान ने दोस्तों लास्ट में काफी अच्छा किया इनको लास्ट में मैच में अपनी टीम में पिक भी किया था पर बाद में मैंने जब फाइनल टीम आप लोगों को बी खड़ा किया तो लास्ट में काफी अच्छा परफॉर्म न कर रहा था आप लोग ट्राइब करना चाहिं बिलकुल कर सकते है अच्छी ओप्सन है मैंने या पे फलाल के लिए फकर को लिया आप लोग चाहें तो फकर कीजिए का पर भी जद्रान को ट्राइब कर सकते है स अभी इनमें से कोई खेल नहीं रहा है पर मेरे साब से हो सकता है यहां पर आपको सकील या साफिक में से कोई खेलता हुआ देख जाए तो इनमें से कोई खेलता है तो दोस्तों यह लोग भी अच्छे उप्ट है और रीजेंट भी अच्छा यहां पर राय सकील का पर यहां प पिक रहेंगे, बैटिंग के साथ आपको बॉलिंग भी दे रहा है, बॉलिंग दे क्या रहा है, मतलब बॉलिंग तो कराते ही हैं, तो आल राउंडर वाला काम कर रहा है, तो दोनों इंपोर्टनेंट हैं, आप लोग इनको लेकर ही चलें, ये सलमान की दूस्तों बात करें, अगर आप लोग ट्रंप प्लेयर के तौर पे ट्राई करना चाहें, तो इनको कर सकते हैं, ये भी अच्छे उप्टन है, पर ये पाकिस्तान की टीम पहले बैटिंग करें, तब थोड़े ज्यादा अच्छे उप्टन रहेंगे, नवाज को अभी तक मौका नहीं मिला है, ख रूरोटेट कर लेना, तो अभी के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पे ओल राउंडर सेक्टर में, मैंने इन दो यहाँ पे ओल राउंडर को लिया है, आप यहाँ पे चलते हैं, बॉलिंग सेक्टर में, तो आपको यहाँ पे काफी अच्छे उप्टन मिलने वाले हैं, तो य हला कि recent अच्छा है तो दोनों ही इनिंग में आप लोग लेके चल सकते हैं फारुकी की दोस्तों बात करें फर्स्ट इनिंग में ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे डैथ में आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे यू मेर की दोस्तों बात करें तो ट्रम बन सकते हैं जैसा कि आपको मैंने अभी आगे दिखाया कि यहां पर इस्पिनर भी अच्छा करते हैं तो इस्पिनर भी यहां पर आपको अच्छा काजा करके हुए दिख सकते हैं यू मेर यहां पर काम आ सकते हैं तो इनको आप लोग को पिक करके चल सकता हूं तो फिलाल के लिए दोस्तों मैंने यह पर फार कोई ही लिया आए तो फिलाल जो मेरी यहां पर team बन रही है वो यहां पर कुछ इस प्रकार है यहां पर दोस्तों दोस्तों CWC option की बात करें तो आपके पास यहां पर बाबर का option रहेगा अगर पाकिस्तान की टिंग पहले बैटिंग करती है तो उसके अलावा यहां पर बात करें तो रासिद और साइन अफ्री दी तो यह लोग अच्छे उप्टन रहने वाले हैं सीवीची के अगर आप लोग थोड़ा अलग जाना चाहें तो यहां पर नभी और साधाव यह लोग भी कोई खराब उप्टन नहीं रहेंगे यह भी आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों तरफ से पॉइंट दे सकते हैं तो यह पांच अच्छे उप्टन इस मैच में सीवीची के देख रहे हैं आप लोग जिसको चाहें कर सकते हैं फिलाल के लिए दोस्तों मैं यह यहाँवर को दियां, मैं यहाँवर के सकते हैं अगर यहाँवर क बांच करें तो यहाँवर को चैनल नहींद है और फ़स्तों मेरी टीम में कुछ भी टेलीग्राम चैनल का तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिरे एक नई वीडियो को साथ पूरा वीडियो वाच करने के लिए थैंक यू सो मज़ दोस्तों